Welcome everyone. Uh, today we are going to discuss about uh, complete guidance how to become a pilot in uh, 2023 as well as in 24. तो आप सब लोगों की रिक्वेस्ट थी, तो आज मैं पूरा प्रोसेस एक ही वीडियो में आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। So let's start guys without wasting any time. तो सबसे पहले जो the first step to become a pilot आपका जो शुरू होता है वो आपका होता है सबसे पहले मेडिकल। सो, कुछ भी चीज आप शुरू करने से पहले आप क्लास टू मेडिकल आप अपना करवा लीजिए, that is very important. वो रीजन ये है कि देखो किसी भी चीज में जुगाड़ नहीं चलती। अगर मेडिकली आप अनफिट हैं तो आप न तो आपको कोई ग्राउंड क्लासेस ज्वाइन करने की जरूरत है, न कोई फ्लाइंग करने की जरूरत है। रीजन, मेडिकल में कोई आपकी हेल्प नहीं कर सकता है। So the very first thing guys, you should do your medical and initially you would be doing your class two medical. अब इसको कैसे कर सकते हैं? Class two medical is the primary requirement guys. अब बात आती है कि क्लास टू मेडिकल को कराने की क्या Eligibility होती है। उसके लिए बहुत सारे कंफ्यूजन होते हैं, बच्चे 12th तक वेट करते रहते हैं। You just need tenth pass and you just need to be 16 years old. ये दो कैटेगरीज अगर आपके पास हैं, आपने 10th पास कर रखा है, 16 साल के अगर हो तो आप क्लास टू मेडिकल कभी भी करा सकते हो। EGCA पर जाके आपको एक आईडी बनानी पड़ेगी, जो भी वो डॉक्यूमेंट्स मांगते हैं वहां से आप डॉक्यूमेंट्स अपलोड करके और डीजीसीए अप्रूव्ड डॉक्टर्स का उसमें सब कुछ आ जाता है। You can take an appointment. आप पहले गूगल पे और डीजीसीए की वेबसाइट विजिट करके पीडीएफ भी आ, मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में, जिससे आप क्लास टू मेडिकल एग्जामिनर्स की लिस्ट आप देख सकते हैं। आपके नियर बाय जो भी अवेलेबल है उनको कॉल करके आप अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं और आप अपना क्लास टू मेडिकल करवा सकते हैं। आपका मैक्सिमम पूरा एक दिन लग सकता है, ज्यादा से ज्यादा दो दिन लग सकते हैं। और इसकी अगर हम कॉस्ट की बात करते हैं, so all over India six thousand to eight thousand, थोड़ा सा अलग अलग अपने as per the medical examiner की अपनी अलग अलग Fees है, अलग अलग पैथ लैब्स की अपनी अलग अलग Fees है। लेकिन आप जो भी टेस्ट कराएंगे वो आपका जो पैथ लैब है वो एनएबीएल अप्रूव्ड होनी चाहिए। अगर आप किसी हॉस्पिटल से करा रहे हैं तो एनएबीएच अप्रूव्ड होना चाहिए। इन चीजों का हमें ध्यान रखना है। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है कि भाई मेरे को ये दिक्कत है, मेरे को वो दिक्कत है, बेझिझक आप मेडिकल एग्जामिनर को कॉल करो, उनसे अपॉइंटमेंट लो और मेडिकल कराने से पहले आप पहले भी मिल सकते हो, इसमें कोई हर्ज नहीं है। उसके हिसाब से आप प्लान करके Once you are done with class two medical तो आपका ये फर्स्ट स्टेप आपका ये डन हो जाता है। अगर आपका फर्स्ट स्टेप ये ग्रीन है तो देखो ये बहुत खुशी की बात है हम सबके लिए, अब कोई दिक्कत नहीं है, we can continue our training. क्योंकि अगर यही गड़बड़ है तो हमें कहीं आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है, वी आर नॉट एलिजिबल। अब बात आती है कि चलो भाई हमने क्लास टू मेडिकल करा लिया, Eligibility क्या है Pilot बनने के लिए? So that is your ten plus two. अब टेन प्लस टू किस में होनी चाहिए? टेन प्लस टू में आपके पास फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स होनी चाहिए। अब बात आती है कि टेन प्लस टू में फिजिक्स भी है, मैथमेटिक्स भी है, अब परसेंटेज कितना होना चाहिए? डीजीसीए गवर्निंग बॉडी की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है किसी भी परसेंटेज की। लेकिन अगर हम बात करें एयर India की, ये दो एयरलाइंस हैं आपका, एयर India एंड विस्तारा, ये आपकी 60% मांगती ही मांगती हैं। तो बेटर है कि अगर हमारे टेन प्लस टू में 60% एंड अबव होते हैं तो हमारी कोई भी opportunity inside the market miss नहीं होती है। ये देखो एयरलाइन की स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट है, लेकिन अल्टीमेटली हमारा एम क्या है, CPL लेने के बाद, ट्रेनिंग करने के बाद अप्लाई तो एयरलाइंस में ही करना पड़ेगा। अगर हम cadet pilot की बात करते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री, तो वो तो 51% में ही कई सारी एयरलाइंस अलाउ कर देती हैं, कोई कोई एयरलाइंस तो 33% में भी कर देती है, लेकिन I am talking about the maximum. तो ये दोनों एयरलाइंस जो हैं आपकी, ये अभी 60% की डिमांड कर रही हैं और ये इनको 60% चाहिए फिजिक्स में, मैथमेटिक्स में एंड इंग्लिश में एग्रीगेटेड। अगर तीनों में मिला के आपके 60% हैं तो you are good to go. अब बात आती है कि भाई मेरे पास फिजिक्स मैथ्स है ही नहीं तो मैं क्या करूं? उस केस में गाइज आपके पास एक ओपन ऑप्शन जो बनता है, इसको थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं क्योंकि मामला काफी बढ़ गया है, तो वो है आपका NIOS गाइज। NIOS से क्या कर सकते हो आप? NIOS से आप अपना, लेट्स से आपने कॉमर्स से किया हुआ है, कॉमर्स वालों के पास MATHS होती है, फिजिक्स नहीं होती है। अगर जिसके पास फिजिक्स नहीं है वो आप फिजिक्स में NIOS से कर लो, जिसके पास फिजिक्स MATHS दोनों ही नहीं है वो आप NIOS से online demand, on demand exam होता है हर दो महीने बाद। दो तरीके के हैं NIOS, या तो आप पूरा कर सकते हो प्लस टू, और ऑन डिमांड Exam से सिर्फ आप दो सब्जेक्ट कर सकते हो। It is up to you. अब बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि मेरे परसेंटेज कम है, अब क्या करूं? तो एंड ऑफ लाइफ अभी नहीं हुई है, घबराने की जरूरत नहीं है। आप अपना प्रोसेस शुरू कर दो, क्लास टू मेडिकल करा लो, उसके बाद आप कंप्यूटर नंबर भी अप्लाई कर दो, क्योंकि डीजीसीए कोई रिक्वायरमेंट नहीं मांगते किसी भी तरीके की परसेंटेज की। आपका प्रोसेस शुरू हो जाएगा एयरलाइन की अपॉर्चुनिटी आपकी दो साल बाद आएगी, तो उसमें आप क्या कर सकते हो, आप एनआईओएस से कर लो या वापस से 12th कर लो। Whenever you are going to apply in any airlines, तो उसमें आप अपने जो अच्छे मार्क्स वाली मार्कशीट शो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपको अपने परसेंटेज सुधारने के दो साल हैं, आप इजीली उसको मैनेज कर सकते हो, लेकिन उसके चक्कर में बैठे रहने का कोई मतलब नहीं है। अगर आपको PILOT कोर्स करना ही है, आप जो है कंप्यूटर नंबर अप्लाई करो, डीजीसीए की ग्राउंड क्लासेस शुरू करो, अपने पेपर पास करो, फ्लाइंग शुरू करो, क्योंकि आपके पास टाइम है। एनआईओएस से या किसी और बोर्ड से करना चाहते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये अपनी दूसरी Eligibility, या तो हम सीधे ही फिजिक्स मैथमेटिक्स हमारे पास है या हमने एनआईओएस से कर ली, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, हमने अपनी Eligibility भी डन कर ली है। अब मेरा मेडिकल भी हो गया है, मैंने एनआईओएस से या डायरेक्टली मैंने मैनेज करके दूसरी Eligibility भी डन कर ली है। अब क्या करना चाहिए मेरे को, तो थर्ड स्टेप जो as per me and I recommend, ये कोई रूल नहीं है, आप चाहो तो सीधे फ्लाइंग शुरू कर दो, लेकिन I do not recommend, this is not the good practice. तीसरी चीज आती है आपकी ग्राउंड क्लासेस। तो अब ग्राउंड क्लासेस क्या होती है भाई, इसका क्या माजरा है, कहां से करनी चाहिए, क्यों करनी चाहिए, सेल्फ स्टडी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, बहुत सारे सवाल आते हैं। तो ग्राउंड क्लासेस क्या है, जो आपको PILOT बनने के लिए जो पढ़ना पड़ता है, जो आपके सब्जेक्ट्स होते हैं उनके बारे में जो आपकी पढ़ाई होती है वो आपकी ग्राउंड क्लासेस कहलाती है। अब जैसे पहला सब्जेक्ट आपकी अगर हम बात करते हैं तो वो होता है आपका एयर नेविगेशन, जिसमें आप इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में पढ़ते हो, है ना, सबसे टफ यही माना जाता है आपका। दूसरा सब्जेक्ट होता है आपका मिटियोरोलॉजी। मिटियोरोलॉजी में आप अब वेदर के बारे में पढ़ते हो, है ना, तो इसके बारे में। तीसरा सब्जेक्ट आपका आता है रेगुलेशन, एयर, इसके आगे सबके आगे लगा लो भाई अपने आप। एयर रेगुलेशन की अगर हम बात करते हैं तो इसमें आप पढ़ते हो कि भाई क्या रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे, PILOT बनने के लिए क्या एज होनी चाहिए, जैसे कितने घंटे की फ्लाइंग होनी चाहिए, कौन कौन से सब्जेक्ट पास करने हैं हमें। तो अब बात आती है कि फोर्थ सब्जेक्ट कौन सा होता है। तो चौथा जो सब्जेक्ट है आपका वो है आपका टेक्निकल। अब टेक्निकल भी दो तरीके के होते हैं, टेक्निकल जनरल, है ना, इसको जनरल कर देते हैं, और पांचवा सब्जेक्ट सब्जेक्ट मान लेते हैं टेक्निकल स्पेसिफिक। तो स्पेसिफिक बहुत इजी होता है, उसमें कुछ करने की जरूरत नहीं है। जैसे आप जिस फ्लाइंग क्लब से जो एयरक्राफ्ट उड़ा रहे हो उसके बारे में आप हफ्ते भर में पढ़ के पास करते हो, ये कोई बहुत मुश्किल चीज नहीं है। छठा सब्जेक्ट है that is your RT radio telephony, इसको डब्ल्यूपीसी कंडक्ट कराता है।
अभी तक, फ्यूचर में देखेंगे। बाकी के अगर हम बाकी के सब्जेक्ट की बात करें, अगर ये जो पांच सब्जेक्ट हैं आपके, ये वाला जो है यहां तक के, ये डीजीसीए डीजीसीए कंडक्ट कराता है। और देखो एयर रेगुलेशन में 50 क्वेश्चन आएंगे, 70% मार्क्स आपको सभी में स्कोर करने ही करने हैं डीजीसीए के एग्जाम्स में। 69 means fail. These all are qualified exam. 100 number लेके आओगे वेरी गुड, लेकिन आपको मेडल नहीं मिलेगा। 69 लेके आओगे तो कोई रियायत भी नहीं मिलेगी, आपको बेरहम से फेल कर देगा डीजीसीए और आपको दोबारा अप्लाई करना पड़ेगा। तो ये सारे सब्जेक्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, आप लोग मेरे से बार बार पूछते हो कि सर मेरे को तो अमेरिका जाना है, मेरे को तो कनाडा जाना है, मैं क्यों पढ़ूं ये सारे सब्जेक्ट? तो मैं बहुत बड़ा कंफ्यूजन आपका क्लियर करने वाला हूं कि जो लोग बाहर से फ्लाइंग करना चाहते हैं वो ती, इन तीनों सब्जेक्ट को क्लियर करके फ्लाइंग पर जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब बात आती है कि मैं फ्लाइंग करके अगर आऊंगा तो देखो ये मैट और आपका नेविगेशन दोनों मिला के इसको हम बोल देते हैं कंपोजिट Exam. तो गिनने में तो दो ही लगेंगे, लेकिन मैटर तीनों का पढ़ना पड़ेगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो सबसे पहले फेल होते हैं वो वही बच्चे फेल होते हैं एयरलाइन के Exam में जो मजे में रेगमेट नेव पास करके अमेरिका भाग जाते हैं। अब टेक्निकल अपना वीक हो जाता है, अब पढ़ाई होती नहीं है। तो मेरी आपको राय क्या है कि भाई पढ़ो टेक्निकल, आप विदेश में जाओ लेकिन टेक्निकल जर्नल की पढ़ाई जरूर करके जाओ, क्योंकि हमारा जो सपना है Pilot बनने का वो है India के अंदर। तो India की एयरलाइंस तो इंडियन कोर्स से ही पेपर बनाएगी। सो डू रिमेंबर, ये गलती हमें नहीं करनी है। भले ही आप Exam मत दो लेकिन ये पढ़ के जाओ, this is what I recommend. अच्छे से पढ़ के जाओगे and technical journal is very practical, ये आपकी फ्लाइंग में भी हेल्प करेगा। अब बात कर लेते हैं मार्केट में इसका क्या माजरा चल रहा है, कितने लोग बाग पैसे चार्ज कर रहे हैं। तो मार्केट प्राइस आपका अगर हम देखें तो ढाई से साढ़े तीन लाख के बीच में आपके सारे छह सब्जेक्ट की ऑनलाइन और ऑफलाइन, आजकल ऑनलाइन ऑप्शन बहुत सारे हैं, ऑफलाइन भी ऑप्शन बहुत सारे हैं, तो हम अपनी पूरी ग्राउंड क्लासेस कवर कर सकते हैं। अब जब चलो मान लो कि ये सारे हमारे डीजीसीए के भी एग्जाम्स क्वालिफाई हो गए, मेडिकल भी क्वालिफाई हो गया, फिर अपन बात करते हैं फ्लाइंग। तो फ्लाइंग क्या होती है? फ्लाइंग हमें जो करनी होती है, इसकी जो एवरेज कॉस्ट है वो आपकी 35 से 45 लैक्स आती है। पूरी दुनिया की बात कर रहा हूं, इतने में आप किसी भी कंट्री से फ्लाइंग कर सकते हो। और उसकी जो ऊपर की ड्यूरेशन है चार से छह महीने में आपकी पूरी ग्राउंड क्लासेस हो जाएंगी सारी आराम से, ठीक है। बहुत ज्यादा जल्दी करना चाहते हो तो तीन महीने में भी कर सकते हो, कोई नहीं रोक रहा आपको। सेल्फ स्टडी करनी है ऑक्सफोर्ड से पढ़ लो, कोई नहीं रोक रहा आपको। फ्लाइंग की बात कर रहे हैं तो 35 से 45 लाख लगेंगे और आपको ये होती है आपकी 200 घंटे की फ्लाइंग। और इन टेक्निकल अगर हम देखें तो ये पूरी 220 घंटे की होती है। 200 घंटे आपके एक्चुअल एयरक्राफ्ट पर होते हैं और 20 घंटे आपके सिमुलेटर पर होते हैं। अब हम क्योंकि हम airline pilot बनना चाहते हैं, 185 आवर्स आपके सिंगल इंजन पर करते हैं और 15 आवर्स आपके मल्टी इंजन पर करते हैं। और ये सिमुलेटर 10 आवर्स सिंगल इंजन पे होगा और 10 आवर्स आपका मल्टी इंजन पे होगा। अब बात आती है उससे क्या होता है कि ये 10 घंटे और ये 15 घंटे मिला के एयरबस का रूल है कि आपके पास 25 घंटे मल्टी इंजन पे होने चाहिए अगर आपको फ्यूचर में टाइप रेटिंग करनी है। बोइंग नहीं मांगता, आपका एटीआर नहीं मांगता, लेकिन कभी कभी जैसे अगर हम एयर इंडिया एक्सप्रेस की बात करें तो एयर इंडिया एक्सप्रेस ने वैकेंसी तो निकाली थी आपकी बोइंग की, लेकिन उसने ये बोल दिया था कि भाई मल्टी इंजन रेटिंग होनी चाहिए। तो ऑन अ सेफर साइड ये मैंडेटरी नहीं है कि ये 200 घंटे में 15 घंटे मल्टी इंजन होना ही होना चाहिए, लेकिन ऑन अ सेफर साइड अगर airline pilot बनना है तो ये करना पड़ेगा। अगर आपको इंस्ट्रक्टर बनना है तो 200 घंटे में आप बन सकते हो, वो आप सिंगल इंजन पे कर सकते हो। अब हमारे पास क्या हो गया, देखो सबसे पहले तो आ गया आपके पास मेडिकल, मेडिकल आ गया, डीजीसीए के एग्जाम्स क्वालिफाई हो गए। तीसरी चीज जो हो गई है वो हो गई है हमारी फ्लाइंग, कहीं से भी कर लियो, ठीक है। तो ये जब तीनों चीजें मिलाकर के आप डीजीसीए में सबमिट करते हो तो आपको मिल जाता है commercial pilot लाइसेंस और आप बन गए हो Pilot. ये है मजे की बात, लेकिन आपको जॉब मिलेगी नहीं मिलेगी ये यहां गारंटी नहीं है। तो उसके लिए हम क्या है, एज पर मार्केट सिचुएशन हम ये देखते हैं कि भाई वैकेंसी किसकी आ रही है, जिस भी, जिसकी भी आ रही है। जब आप CPL कर लोगे तो आप लोगों के पास इतना ज्ञान हो जाएगा कि आपको मेरे किसी ज्ञान की जरूरत नहीं पड़ेगी, बट फिर भी जरूरत पड़े तो बता देना, I am always here to help you. अब आप बात करते हो टाइप रेटिंग यहां पे करते हो तो टाइप रेटिंग आपकी, अब चलो ऑन एन एवरेज ले लेते हैं कि फ्लाइंग करने में आपके 12 मंथ्स लग गए हैं, ठीक है। एक साल का पाक कर लो, टाइम कम में हो जाए बहुत बढ़िया है। टाइप रेटिंग की बात करें तो 45 टू 60 डेज में आपकी टाइप रेटिंग हो जाती है, ठीक है। अब इसकी कॉस्ट की बात करें तो एवरेज कॉस्ट ले लो 15 से 20 लाख में आपकी टाइप रेटिंग हो जाएगी।
अगर हम लमसम टोटल कॉस्ट की बात करते हैं तो टोटल कॉस्ट आपकी कन्वेंशनल CPL में 55 से 60 लाख तो आएगी ही आएगी, इससे कम में बात नहीं बन पाएगी, और अगर बच जाएं तो वो आपके अकाउंट में पैसे हैं। So this is the complete process कि भाई how to become a pilot in 23-24, कितना खर्चा आएगा, किसमें कितना टाइम लगेगा, तो ये टोटल कॉस्ट हो गई। अगर हम टाइम की बात करते हैं तो टाइम की आप ये समझ लो 2 से 2.5 साल आपके लग जाते हैं, क्योंकि लेट्स से एक साल फ्लाइंग के हो गए, 6 महीने ग्राउंड स्कूल के हो गए, एक महीने आपकी सर्च करी, 2 महीने में टाइप रेटिंग हो गई, 3 महीने डीजीसीए को दे दो, 6 महीने घर पे कोई दिक्कत हो गई और तुम्हारा मन नहीं कर रहा, एयरक्राफ्ट नहीं उड़ा, वेदर आ गया, इसके लिए मान लो तो 2.5 साल में हम PILOT बन जाएंगे। अब बात करते हैं कि भाई चलो ये तो हो गया, लेकिन अब माजरा ये, ये कर किस लिए रहे हैं मेहनत। अब बात आती है एयरलाइन की, क्योंकि मुद्दे की तो बात यही है, PILOT बन गए, टाइप रेटिंग हो गई, एयरलाइन अपनी वैकेंसी निकालेगी, उसमें आपका सबसे पहले रिटन होता है। रिटन में आपकी, अ, जो भी हमने अब तक पढ़ाई करी है उसमें से क्वेश्चंस आते हैं, फिर साइकोमेट्री टेस्ट होता है और कंपस केस भी कह सकते हैं, फिर आपका इंटरव्यू होता है और उसके बाद आपका होता है सिलेक्शन मेरिट बेस पर, जितने भी उनको चाहिए होंगे उनको ले लेंगे। फिर आप जब सेलेक्ट होने के बाद अगर आप टाइप रेटेड हो तो सीधे इंडक्शन हो जाएगा, अगर नॉन टाइप रेटेड हो तो हो सकता है कंपनी टाइप रेटिंग के लिए भेजेगी, उसका अपना एक अलग प्रोसीजर है, उस समय कंपनी को पैसे देने पड़ेंगे, फ्री में कुछ नहीं होगा। एज ए जेएफओ ज्वाइन करते हो तो 60,000 से 1 लाख के बीच में आपकी Salary रहती है और ये रहती है करीब करीब 6 महीने के लिए, जब तक आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट नहीं हो जाती है। जैसे ही आप फर्स्ट ऑफिसर रिलीज हो जाओगे आपकी Salary 2.2 से 2.5 लाख के बीच में हो जाती है। ये वाली चीज हो गई, ये इंक्लूडिंग टैक्स है गाइस, ओके। अब जब सीनियर फर्स्ट ऑफिसर कब बनोगे? सीनियर फर्स्ट ऑफिसर बनते हो जब आपके घंटे, अ, 1500 से ज्यादा हो जाते हैं और एटीपीएल आपका इशू हो जाता है, तब आपकी Salary आप लेट्स से 3 से 4.5 लाख के बीच में हो जाती है। ये मैं एवरेज बता रहा हूं, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है। सबसे बेस्ट पार्ट क्या होता है, 3 से 4 साल में अगर आप कंसिस्टेंसी के साथ फ्लाइंग करते हो और एटीपीएल आप ले लेते हो तो आप अपनी Salary 4.5 से 6.5 लाख, जो कि आपकी फर्स्ट ऑफिसर की ऑलमोस्ट डबल है, आप कर सकते हो। तो अभी यहीं तक, फिर आप सीनियर कैप्टन बनते हो, फिर एलटीसी बनते हो, टीआरआई बनते हो, डी बनते हो, लंबी कहानी है, लेकिन ये अभी 3-4 साल तक का मामला मैं आपको बता दे रहा हूं, जिससे आप ये प्लान कर सको कि भाई मैं कैसे करूं, कितने दिन में मैं रिकवर कर लूंगा। ये सारी चीजों के जवाब मैंने इसमें दे दिए हैं। अब देखो, ऑलमोस्ट कोशिश करिए मैंने आपको सारी चीजें बताने का, लेकिन एक चीज और खुशखबरी बता दे रहा हूं क्योंकि इतना आसान नहीं है सारी चीजों की नॉलेज लेना। तो आप लोगों के लिए मैंने एक कोर्स डिजाइन किया है, how to become a pilot ultimate guide, और उसमें 23 मॉड्यूल बनाए हैं, सारी चीजें मैंने डिटेल में एक्सप्लेन करी हैं। एक ही जगह आपको सब कुछ मिल जाएगा, फ्यूचर के अपडेट उसमें आते रहेंगे। बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव कोर्स है, सात सौ नब्बे रुपए का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। अगर आपको लगता है कि मैंने आपको ये इन्फॉर्मेशन दी है और आज तक की जो भी वीडियोस देखी हैं आपको मजा आ रहा है तो सब्सक्राइब भी कर लो। अगर पहली बार देख रहे हो तो और भी वीडियो देख लो, मजा आए तो सब्सक्राइब कर लो, नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं है। If you like the way I teach you can purchase my course, it will help you. और बाकी का तो उस कोर्स के बारे में नीचे लिंक पे भी क्लिक करोगे तो उसमें भी मिल जाएगा। कोर्स हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। आई होप गाइज डेफिनेटली पैसे के लिए सारे लोग काम करते हैं, बट मेरी priority to serve you guys. एक uh, कोशिश करिए कि जो भूले भटके लोग होते हैं या आप लोगों को इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाती है, सब कुछ अवेलेबल है गूगल और यूट्यूब पे, लेकिन चैनलाइज नहीं है, तो मैंने कोशिश करी है कि उसको एक चैनलाइज करने की, और प्राइस कम से कम इसलिए रखा है so that everybody can purchase before starting your journey, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि कोई दस हजार रुपये भी खर्च करे अगर उसको आगे नहीं बढ़ना है। इसलिए ये बिल्कुल just like a pizza burger कि भाई खरीद लिया अब उसको देख लो, हिंदी इंग्लिश दोनों में कराए, जिससे गार्जियन भी देख सकें, those who are not able to speak English और understand English. So overall guys, mission मेरा यही है कि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा एजुकेट करूं, इंफॉर्मेशन करूं, क्योंकि एक बड़ा अमाउंट है, इसके लिए हमें हर चीज़ पता होनी चाहिए, खुद को भी गार्जियन को भी। तो हमें ये पता होना चाहिए कि हम कर क्या रहे हैं, हम कर क्यों रहे हैं, कितना पैसा लगाएंगे, क्या स्ट्रगल आ सकती है, कितना पैसा कमाएंगे। तो उससे क्या होता है कि हम सारे लोग प्लान कर पाते हैं in advance. I hope this course will be useful for you. बाकी और कोई सवाल हो तो connect me on Instagram, comment कर देना below. I am always here to help you guys. Thank you so much, see you soon.